Hello students, welcome back to PrepON. चलिए हम लोग आजकल Polity रिवाइज कर रहे हैं, basic Polity for various exams, SSC JE या बिहार पीसीएस या यूपी पीसीएस के लिए जो बेसिक कंसेप्ट्स होते हैं उसको हम लोग रिवाइज कर रहे हैं। पढ़ तो पहले ही चुके हैं। पिछले लेक्चर में हम लोगों ने सुप्रीम कोर्ट तक किया, आज हाई कोर्ट रिवाइज करते हैं। हाई कोर्ट दो आर्टिकल 214 में होता है हाई कोर्ट, और इसमें लिखा है there shall be high court for each state. Her state के लिए हाई कोर्ट होगा, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हर राज्य के लिए अलग हाई कोर्ट होगा। हर राज्य के लिए हाई कोर्ट तो होगा, लेकिन अलग हाई कोर्ट होना कॉन्स्टिट्यूशन गारंटी नहीं करता है। और स्ट्रेंथ दी हुई है, 214 में हाई कोर्ट होता है और हर हाई कोर्ट में एक चीफ जस्टिस होंगे और उतने जजेस होंगे जितने राष्ट्रपति समय समय पर तय कर देंगे। हाई कोर्ट की स्ट्रेंथ वेरी करती है, जुरिडिक्शंस वेरीड है, कुछ बड़े राज्यों में है, कुछ बहुत छोटे राज्यों में है, नंबर ऑफ जजेस वेरी कर जाते हैं, तो स्ट्रेंथ सरकार तय करती है। हर हाई कोर्ट के जज को राष्ट्रपति अपॉइंट करते हैं, लेकिन वो एक कोलेजियम से डिस्कस कर लेते हैं जिसमें सीजीआई होते हैं और सीजीआई दो सीनियर मोस्ट जजेस से कंसल्ट करेंगे, और जो उस हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं उनसे भी कंसल्टेशन होता है, और जो गवर्नर होते हैं उस राज्य के उनसे भी कंसल्टेशन होता है। तो हाई कोर्ट के जज के केस में राज्य की तरफ से गवर्नर से कंसल्टेशन होता है। गवर्नर से कंसल्टेशन का मतलब है कि उस राज्य की सरकार, मुख्यमंत्री सलाह देते हैं तो गवर्नर का कंसल्टेशन हो जाता है, और उस राज्य के हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं उनसे भी कंसल्टेशन होता है। और सुप्रीम कोर्ट का जो कोलेजियम है उसमें सीजीआई अपने नीचे के दो जजेस से कंसल्ट करते हैं, और अपॉइंटमेंट होने के बाद बासठ साल तक ये जज पद पे बने रहते हैं, राष्ट्रपति अपॉइंट करते हैं। कौन बन सकता है? नागरिक हो, 10 साल कम से कम उन्होंने किसी भी जुडिशियल ऑफिस में काम किया हो, मतलब लोअर जुडिशरी में काम किया हो, या 10 साल कम से कम हाई कोर्ट में वकालत की हो। दो क्वालिफिकेशन है, हाई कोर्ट में कम से कम वकालत हो या लोअर जुडिशरी में जज के तौर पे 10 साल काम किया हो। हाई कोर्ट के जज को हटाया जा सकता है और उसी तरीके से हटाते हैं जैसे कि सुप्रीम कोर्ट के जज को हटाते हैं। लाइक ग्राउंड्स का मतलब है प्रूव्ड मिसबिहेवियर और इनकेपेसिटी। लाइक मेथड का मतलब है कि special majority Lok Sabha and Rajya Sabha and जजेस इंक्वायरी एक्ट 1968 भी फॉलो होता है। और जब ये दोनों हाउसेस पास कर देते हैं तो राष्ट्रपति के आदेश से हाई कोर्ट का जज हट जाते हैं। हाई कोर्ट के जज को हटाने का एक इंस्टेंस जो कोशिश हुई थी वो कलकत्ता हाई कोर्ट के जज को हटाने की कोशिश की गई थी, सौमित्र सेन, जस्टिस सौमित्र सेन को हटाने की कोशिश की गई थी। राज्यसभा में ये इंट्रोड्यूस हुआ था और पास भी हो गया था बहुत अच्छी मेजोरिटी से, लेकिन लोकसभा में टेकअप होने से पहले उन्होंने इस्तीफा दे दिया। तो एक केस बना है हाई कोर्ट का जब 2012 में जस्टिस सौमित्र सेन के खिलाफ इंपीचमेंट काफी आगे बढ़ गया था।
तो हाई कोर्ट के जज को भी इंपीचमेंट से हटाते हैं। हाई कोर्ट की जुरिडिक्शन संविधान में साफ साफ लिखे नहीं है, डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज से गवर्न होते हैं। कुछ सी सीआरपीसी से गवर्न होते हैं, कुछ लॉज पार्लियामेंट पास करता है उससे गवर्न होते हैं, कुछ संविधान में मेंशन भी होते हैं। इन जनरल हाई कोर्ट के पास ओरिजिनल जुरिडिक्शन भी होता है, अपीलेट भी होता है, मतलब डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के फैसले हाई कोर्ट में अपील होते हैं और कुछ केसेस सीधे ही हाई कोर्ट में आया करते हैं। जैसे एमपी एमएलए के डिस्क्वालिफिकेशन के केसेस हैं, उन्हें हाई कोर्ट में ही चैलेंज किया जा सकता है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में चैलेंज नहीं कर सकते। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट जुरिडिक्शन है वो आर्टिकल 226 में है, जिसे रिट जुरिडिक्शन कहते हैं। जैसे सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 32 में फंडामेंटल राइट के केस में रिट जारी कर सकता है, ऐसे हाई कोर्ट भी आर्टिकल 226 में वही पांचों रिट जारी कर सकता है जो सुप्रीम कोर्ट कर सकता है। लेकिन हाई कोर्ट रिट जारी करेगा in the case of fundamental rights as well as legal rights, मतलब जो पार्ट थर्ड से फ्लो होते हैं वो फंडामेंटल राइट्स हैं, जो other parts of the constitution से फ्लो होते हैं मतलब नॉन थर्ड पार्ट से, या जो और लॉ से फ्लो होते हैं उन्हें लीगल राइट्स कह देते हैं। तो हाई कोर्ट का जुरिडिक्शन जो रिट जुरिडिक्शन होता है वो सुप्रीम कोर्ट से ज़्यादा होता है, क्योंकि वो लीगल राइट्स के केस में भी रिट जारी कर सकते हैं। आर्टिकल 230, अब ये बात होती है कि जो बाकी हाई कोर्ट है वो कैसे होंगे। जब ये बोला कि सभी राज्यों में हाई कोर्ट नहीं होगा, सभी राज्यों के लिए अलग हाई कोर्ट नहीं होगा, तो कुछ प्रोविजन संविधान में है जिससे अलग हाई कोर्ट बन सकते हैं। आर्टिकल नंबर आपके लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी पार्लियामेंट चाहे तो किसी भी एग्जिस्टिंग हाई कोर्ट की जुरिडिक्शन को किसी यूटी के लिए एक्सटेंड कर सकता है। ऐसा पार्लियामेंट करेगा, सुप्रीम कोर्ट नहीं करेगा। पार्लियामेंट लॉ बना के कहेगा कि ये जो केरला हाई कोर्ट का जुरिडिक्शन है ये लक्षद्वीप को एक्सटेंड होता है। इस तरीके से अंडमान निकोबार को दिया गया है कैलकाटा हाई कोर्ट, लक्षद्वीप को दिया गया है केरल हाई कोर्ट, पौंडीचेरी को दिया है मद्रास हाई कोर्ट, दादर नगर और दमन दीव को बॉम्बे हाई कोर्ट दिया गया है। इनके लिए बॉम्बे हाई कोर्ट हुआ करता है। तो यहाँ पर पार्लियामेंट बाकायदा लॉ बनाकर यूटी के लिए किसी एग्जिस्टिंग हाई कोर्ट को डिफाइन कर देता है। आर्टिकल 231 में पार्लियामेंट चाहे तो कॉमन हाई कोर्ट बना सकता है जिसमें कम से कम दो राज्य हों और यूटी कम से कम दो राज्य होंगे, यूटी भी हो सकती है नहीं भी हो सकती है। जैसे गुवाहाटी हाई कोर्ट है, चार राज्यों के लिए हुआ करता है। गुवाहाटी हाई कोर्ट चार राज्यों के लिए हुआ करता है। पहले सात राज्यों के लिए था, लेकिन मेघालय, मणिपुर, त्रिपुरा के हाई कोर्ट बन गए हैं तो वो अलग से हो जाता है। पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट है, वो पंजाब हरियाणा चंडीगढ़ के लिए है। बॉम्बे हाई कोर्ट महाराष्ट्र गोवा और यूटी के लिए है। और जो जम्मू कश्मीर राज्य का हाई कोर्ट था वो पहले राज्य का हाई कोर्ट था, अब वो यूटी का हाई कोर्ट मान लिया जाता है जब तक जम्मू कश्मीर को राज्य नहीं बनाया जाता।
अब आर्टिकल 241 में यह लिखा है कि पार्लियामेंट चाहे तो किसी यूटी के लिए भी अलग से हाई कोर्ट बना सकता है। The only UT having its own high court is Delhi, और ऐसे में जम्मू एंड कश्मीर के हाई कोर्ट को भी यूटी का हाई कोर्ट माना जाता है आर्टिकल 241 में। जो जम्मू कश्मीर में चेंजेस आए हैं उसमें अब ऐसा मान लेते हैं कि जो जम्मू कश्मीर का हाई कोर्ट है वो 241 वाला हाई कोर्ट हो गया है, मतलब यूटी के लिए सेपरेट हाई कोर्ट हो सकता है। हाई कोर्ट जज राष्ट्रपति को इस्तीफा दे सकते हैं और ओथ उनको गवर्नर दिलाते हैं, ओथ गवर्नर दिलाते हैं, इस अपॉइंटमेंट राष्ट्रपति करते हैं। सैलरी वगैरह उनकी पार्लियामेंट तय करती है, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट से चार्ज होती है। हाई कोर्ट के जज की सैलरी राज्य नहीं पार्लियामेंट तय करता है, लेकिन वो चार्ज होती है राज्य की कंसोलिडेटेड फंड से। हाई कोर्ट का जज रिटायर होने के बाद उन उन हाई कोर्ट्स में प्रैक्टिस नहीं कर सकता जहां जहां वो परमानेंट जज रहा है, अदरवाइज वो प्रैक्टिस कर सकता है। सुप्रीम कोर्ट के जज के ऊपर पूरी पाबंदी है, वो कहीं भी वकील बन के काम नहीं कर सकते। ये हुआ करता है हाई कोर्ट के बारे में बेसिक बातें हम लोगों ने जान ली। इमरजेंसी प्रोविजन, संविधान में तीन तरीके की इमरजेंसी होती है, नेशनल इमरजेंसी, राष्ट्रपति शासन and financial emergency. National emergency article 352 में लगाई जाती है। कब? अगर राष्ट्रपति सेटिस्फाइड है कि भारत की सिक्योरिटी को थ्रेट है, और थ्रेट के तीन कारण हो सकते हैं, या तो वॉर हो गई हो, या एक्सटर्नल एग्रेशन हो गया हो, या आर्म्ड रिबेलियन हो गई हो। वॉर हो, बाहर से आक्रमण हो, या इंटरनली कुछ हो जाए, आर्म्ड रिबेलियन हो जाए, ऐसा है तो वो पूरे भारत पे या भारत के कुछ हिस्से पर इमरजेंसी लागू कर सकते हैं। जरूरी नहीं है पूरे भारत पे लगे, कुछ हिस्से पे लग सकती है। कारण तीन ही है, चौथा कारण नहीं है। कहने का मतलब है अगर पेंडेमिक फैल जाए तो आर्टिकल 352 लागू हो जाएगा, ऐसा नहीं है। हमारा संविधान अभी ये नहीं कहता, तीन ही कारण बताए गए हैं, वॉर, एक्सटर्नल एग्रेशन और आर्म्ड रिबेलियन। प्रोक्लेमेशन जारी करके भारत के कुछ हिस्से पे या पूरे भारत पे इमरजेंसी लगा सकते हैं। इस प्रोक्लेमेशन को लोकसभा, राज्यसभा स्पेशल मेजोरिटी से पास करेंगे। एक महीने के अंदर राष्ट्रपति जब इसे जारी कर देंगे, एक महीने तक तो ये बिना पास कराए चल सकता है। एक महीने के अंदर लोकसभा राज्यसभा से पास होगा तो आगे छह महीने जाएगा, और छह छह महीने के यूनिट में कितनी बार भी बढ़ाया जा सकता है जब तक राष्ट्रपति इसको रद्द ना कर दे। इसकी कोई अपर लिमिट नहीं होती है, लेकिन हाँ एक यूनिट छह महीने का होता है, हर छह महीने में इसका पार्लियामेंट द्वारा पास होना जरूरी होता है, और जब तक राष्ट्रपति इसे रिवोक नहीं करेंगे तब तक ये चल सकता है। जब इमरजेंसी लग जाती है तो इफेक्ट्स क्या होते हैं? स्टेट गवर्नमेंट्स, अब राज सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे तो राज्यों को आदेश दे सकती है। नॉर्मल कोर्स में सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट्स को स्टेट के मुद्दों पर आदेश नहीं दे सकती, लेकिन इमरजेंसी लगी है तो वो राज्य सरकारों को एडमिनिस्ट्रेटिव डायरेक्शंस दे सकती है उन मुद्दों पर भी जिस पे राज्यों का अधिकार प्राप्त होते हैं। मतलब राज्य बाउंड हो जाते हैं सेंटर की बात मानने के लिए अपने जुरिडिक्शन में भी। State legislature shall make law under the supervision of parliament.
जो स्टेट लेजिस्लेचर है, अब इसमें क्या होता है, पार्लियामेंट को स्टेट लिस्ट पर लॉ बनाने की परमिशन मिल जाती है। State list will become the concurrent list, मतलब पार्लियामेंट के पास स्टेट लिस्ट की पावर खत्म नहीं होती है लॉ बनाने की, लेकिन पार्लियामेंट को एडिशनल पावर मिल जाती है। पार्लियामेंट भी स्टेट लिस्ट के मुद्दों पर लॉ बना सकता है। पार्लियामेंट चाहे तो राज्य के लॉ सुपरवाइज कर सकता है। हाउस की लाइफ पाँच साल के बियॉन्ड बढ़ सकती है, मतलब इमरजेंसी लग जाए। इमरजेंसी इकलौती कंडीशन है जब लोकसभा और विधानसभा की कार्यकाल एक एक साल के यूनिट में कितनी बार भी बढ़ा, अदरवाइज कभी भी लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा के कार्यकाल नहीं बढ़ा सकते हैं। फंडामेंटल राइट्स पे असर क्या होता है इमरजेंसी लगने का? आर्टिकल 19 ऑटोमेटिकली सस्पेंड हो जाता है अगर वॉर की वजह से इमरजेंसी लगी है और आर्म्ड रेबेलियन की वजह से लगी है तो आर्टिकल 19 जिसमें छह बेसिक फ्रीडम्स होते हैं वो ऑटोमेटिकली सस्पेंड हो जाएगा, लेकिन आर्म्ड रेबेलियन की वजह से लगी है, मतलब थर्ड जो कारण है, तो फिर ऑटोमेटिकली नहीं होगा, तब आदेश द्वारा करना पड़ेगा। आर्टिकल 20-21 कभी सस्पेंड नहीं होते, ये आपको बता रखा है मैंने। और अदर फंडामेंटल राइट सस्पेंड हो सकते हैं, लेकिन राष्ट्रपति को लिख के देना पड़ेगा कि और फंडामेंटल राइट भी सस्पेंड होते हैं। आर्टिकल 19 के लिए कोई आदेश जारी करना जरूरी नहीं होता। जुडिशरी तीन इंस्टेंसेस नेशनल इमरजेंसी के हैं। एक तो अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ में लगी थी जब चाइना ने अटैक कर दिया था। एक 1971 में इंडो पाक वॉर हुई थी दिसंबर 1971 में, जब पाकिस्तान के दो तरीके से हमले, दो तरफ से हमले हो गए थे, बांग्लादेश वॉर जिसे कह देते हैं, और एक इंटरनल इमरजेंसी लगी थी जब देश में इलेक्शन होने थे और इंदिरा गांधी ने इंटरनल इमरजेंसी लगा दी थी, इंटरनल डिस्टर्बेंस के बेस पर लगा दी थी। इमरजेंसी के दौरान बड़े हालात खराब हो गए थे देश के, तो उसके बाद जब इलेक्शन हुए 1977 में इमरजेंसी खत्म कर दी जाती है, इलेक्शन सब जब होते हैं तब फिर कुछ बदलाव किए गए संविधान में, जिसमें ये बदलाव किया गया कि इमरजेंसी के लिए जब भी राष्ट्रपति के सेटिस्फेक्शन की बात करते हैं तो सेटिस्फेक्शन बेसिकली सेंट्रल गवर्नमेंट मतलब कैबिनेट का होता है। तो ये संविधान में लिख दिया गया आर्टिकल तीन सौ बावन में कि जब भी राष्ट्रपति को सलाह दी जाएगी, एडवाइस दी जाएगी इमरजेंसी लगाने के लिए, वो सलाह पूरी कैबिनेट की होगी, सिर्फ प्रधानमंत्री कह दें ऐसा संभव नहीं है। पहले वाली इमरजेंसी में जो इंदिरा गांधी ने लगाई थी उसमें इंदिरा गांधी ने ही खुद सलाह दे दी थी फखरुद्दीन अली अहमद को, जो उस समय राष्ट्रपति होते थे, कैबिनेट मिनिस्टर्स को भी पता नहीं था। अब ये कंडीशन है पूरी कैबिनेट का लिखित रिटन एडवाइस आएगी तो ही राष्ट्रपति ऐसा करने के लिए बाध्य है, अदरवाइज बाध्य नहीं है। इंटरनल डिस्टर्बेंस जो फ्रेज था जिसके बेस पे थर्ड इमरजेंसी लगी थी उसको कर दिया गया आर्म्ड रिबेलियन। मतलब इंटरनल डिस्टर्बेंस तो बहुत वेग फ्रेज है, मिसयूज हो सकता है। आर्म्ड रिबेलियन का मतलब है हालात इतने बिगड़ जाएं कि सशस्त्र विद्रोह हो जाए तो लगेगी, और 20-21 को इम्यून कर दिया गया इमरजेंसी के दौरान। तो ये नेशनल इमरजेंसी हुआ करती है जो तीन कारणों से तीन सौ बावन में लग जाती है, तीन बार भारत में लग चुकी है।
राष्ट्रपति शासन को स्टेट इमरजेंसी कह सकते हैं या संविधान में लिखा गया है failure of constitutional machinery in the state. Article 356 में लगती है राष्ट्रपति शासन। यहाँ भी क्या है, अगर राष्ट्रपति को लगता है कि राज्य संविधान के अनुसार नहीं चल रहा है, राष्ट्रपति को लगने के दो तरीके हो सकते हैं, या तो उस राज्य का गवर्नर रिपोर्ट भेज दे या सेंट्रल गवर्नमेंट खुद एज्यूम कर ले कि राज्य संविधान के अनुसार नहीं चल रहा है। ऐसे में राष्ट्रपति राज्य की कुछ या सारी पावर्स अपने नाम पर ले सकते हैं। इसे कहते हैं पॉपुलरली राष्ट्रपति शासन। संविधान में बोला गया है failure of constitutional machinery in the state. अगर राज्य संविधान के अनुसार नहीं चलता है तो राष्ट्रपति एक प्रोक्लेमेशन जारी करके राज्य की कुछ या सारी पावर्स अपने नाम पर ले लेते हैं। क्योंकि आर्टिकल 356 में राष्ट्रपति ऐसा आदेश जारी करके राज्य की पावर्स अपने नाम पर ले सकते हैं, तो इसको नाम राष्ट्रपति शासन पड़ जाता है। ये जो प्रोक्लेमेशन जारी किया है, ये दोनों हाउसेस से सिंपल मेजोरिटी से दो महीने के अंदर पास होना जरूरी है। दो महीने में पास होगा तो ही आगे बढ़ेगा, वरना आगे नहीं बढ़ेगा। हर छः छः महीने में इसका रिव्यू होगा और ये एक साल के लिए लगेगा, छः महीने लगा, फिर छः महीने लगा, एक साल बाद ये फिर छः छः महीने में चार बार बढ़ सकता है। मतलब एक साल के बाद दो साल और बढ़ सकता है। दो साल बढ़ने की कुछ कंडीशंस होती हैं, उनमें यह है कि या तो देश में लग गई हो नेशनल इमरजेंसी और इलेक्शन कमीशन कह दे कि इस राज्य में इलेक्शन संभव नहीं है। अगर ये दोनों कंडीशन नहीं है तो जो इमरजेंसी है वो एक साल के आगे, मतलब जो राज्य की राष्ट्रपति शासन है वो एक साल के आगे नहीं जाता है। तीन साल मैक्सिमम लग सकती है। तीन साल से आगे जाना है तो संविधान को चेंज करना पड़ेगा, अमेंड करना पड़ेगा। जब राष्ट्रपति शासन लगता है तो फिर राज्य की सरकार बर्खास्त कर दी जाती है, राज्य गवर्नर चलाता है राष्ट्रपति के नाम पर। ऐसा माना जाता है कि राष्ट्रपति इस राज्य की सरकार चला रहे हैं, गवर्नर के पास सारी पावर्स आ जाती है, राज्य की सरकार तो बर्खास्त कर दी जाती है। और जो स्टेट गवर्नमेंट होती है, स्टेट असेंबली होती है, उसको या तो डिसॉल्व कर देंगे विधानसभा के चुनाव कराने के लिए, या डिसॉल्व करने से बेहतर है सस्पेंडेड एनिमेशन में डाल दें। मतलब एनिमेशन का मतलब होता है कि विधानसभा भंग नहीं करेंगे, भंग करेंगे इलेक्शन कराना जरूरी हो जाएगा, एमएलएस की लॉ मेकिंग पावर छीन लेंगे और पार्लियामेंट लॉ बनाएगा। इस दौरान राष्ट्रपति को आदेश मिल जाता है, अधिकार मिल जाता है, उस राज्य संबंधित लॉ को वो बना सकते हैं, जिन्हें प्रेसिडेंशियल एक्ट्स कह देते हैं। तो ऐसे में क्या होता है, राज्य की लॉ बनाने की पावर या तो राज्य विधानसभा भंग हो जाएगी या होगी तो लॉ नहीं बना सकती, नहीं बना सकती तो सस्पेंडेड एनिमेशन कह देते हैं। और ऐसे में कोशिश की जाती है किसी और पार्टी की सरकार बना दी जाए, वो तब तक विधानसभा को सस्पेंड रखा जाता है जब किसी और पार्टी की सरकार नहीं बनती, तब तक अगर नहीं बन पाएगी तो फिर विधानसभा को भंग कराकर छः महीने में इलेक्शन कराना जरूरी हो जाता है। ऐसे में स्टेट लिस्ट पर लॉ बनाने का काम पार्लियामेंट के पास आ जाता है। राज्य की सरकार, राज्य की विधानसभा या तो होगी नहीं, अगर है तो लॉ नहीं बना सकती। ऐसे में सेंटर सारे लॉ बनाता है, फंडामेंटल राइट पे कोई असर नहीं आता है। सरकारिया कमीशन ने काफ़ी सारे इस पर रिकमेंडेशन दी थी कि कैसे इसका मिसयूज नहीं होना चाहिए।
डॉक्टर अंबेडकर ने बोला है कि आर्टिकल तीन सौ छप्पन को उन्होंने डेड लेटर बोला है। उन्होंने बोला है राज्य हमेशा ठीक से काम करते रहें और सेंटर को कभी राज्य की सरकार बर्खास्त करने की जरूरत ना पड़े। मैं ऐसा आशा करता हूं कि ये डेड लेटर की तरह रहे। उन्होंने तीन सौ छप्पन को मतलब राष्ट्रपति शासन वाले आर्टिकल को डेड लेटर रहे ऐसी एज्यूम करने की बात कही थी। लेकिन ये बहुत ज़्यादा मिसयूज़ होता है, बहुत ज़्यादा मिसयूज़ होता है। अगर किसी राज्य में सरकार इलेक्शन हुए हैं और किसी पार्टी को बहुमत नहीं है, तब भी अगला इलेक्शन कराने से पहले वहाँ राष्ट्रपति शासन लगा दिया जाता है। राष्ट्रपति शासन लगाने की वजह हमेशा यही नहीं है कि राज्य में सरकारें ठीक से काम ना कर रही हों। इलेक्शन के बाद भी अगर जो मैंडेट है वो फ्रैक्चर्ड आता है, किसी के पास बहुमत नहीं है, ऐसे में भी राज्य को राष्ट्रपति शासन में ले लेते हैं। आर्टिकल तीन सौ छप्पन जो है लास्ट में लगाना चाहिए, ऐसा सरकारिया कमीशन ने बोला है। एस आर बोम्मई केस का संबंध भी मिसयूज ऑफ राष्ट्रपति शासन से हुआ करता है। एस आर बोम्मई केस 1994, ठीक है। और एक होती है फाइनेंशियल इमरजेंसी। आर्टिकल तीन सौ छप्पन में लिखा हुआ है कि ये सेंटर की ड्यूटी है कि वो राज्य को प्रोटेक्शन दे, मतलब राज्य में कुछ अव्यवस्था है तो आर्टिकल तीन सौ छप्पन में सेंटर की ड्यूटी बनती है कि राज्य में वो प्रोटेक्शन दे। आर्टिकल तीन सौ छप्पन पहली बार पंजाब में लगा था उन्नीस सौ इक्यावन में और यूपी में मैक्सिमम टाइम्स लग चुका है। थर्ड फाइनेंशियल इमरजेंसी तीन सौ साठ में होती है। अगर राष्ट्रपति को लगता है कि देश की आर्थिक स्थिति खतरे में है तो वो देश में लगा सकते हैं फाइनेंशियल इमरजेंसी। एक प्रोक्लेमेशन जारी कर देंगे और वो प्रोक्लेमेशन जब तक जारी रहता है जब तक वो रिवोक नहीं हो जाता। हाँ, उसको दो महीने से आगे ले जाना है तो दोनों हाउसेस से, लोकसभा राज्यसभा से इस सिंपल मेजोरिटी से पास करना पड़ेगा। ऐसा भी तो हो सकता है देश की आर्थिक स्थिति खराब हो, ऐसे में भी देश में इनसिक्योरिटी हो सकती है। अगर बहुत ज़्यादा इनसिक्योरिटी है, हमारे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व खत्म होने लगे हैं, महंगाई बहुत ज़्यादा हो गई है और जो फूड ग्रेन रिजर्व से ख़त्म हो गए हैं, किसी तरीके से भी आर्थिक हालात का खराब है, ऐसे में लगाई जा सकती है फाइनेंशियल इमरजेंसी। जब भी लगती है तो राज्य के सारे फाइनेंशियल बिल्स राष्ट्रपति के लिए जा सकते हैं, मतलब राज्य के जितने भी फाइनेंशियल मुद्दे हैं वो सेंटर अपने हाथ में ले सकता है। सैलरी वगैरह भी ख़त्म कम की जा सकती हैं। फाइनेंशियल और मनी बिल्स राज्य के सेंटर के हाथ में आ जाते हैं। सारी पावर कोशिश ये होती है किसी भी तरीके से सेंटर को एम्पावर कर दें ताकि अव्यवस्था से देश को बाहर निकाला जा सके। राज्य की जो फाइनेंशियल पावर्स होती है वो सबॉर्डिनेशन में आ जाती हैं। फाइनेंशियल इमरजेंसी जो ग्रांट्स वगैरह होती हैं वो कम हो सकती हैं, सस्पेंड हो सकती हैं इमरजेंसी के समय। अभी तक ये इमरजेंसी नहीं लगाई गई है। हालात तो ऐसे आए हैं कि फाइनेंशियल कंडीशंस काफ़ी भारत की ख़राब हुई हैं, लेकिन किसी और तरीके से हालात ठीक किए गए। फाइनेंशियल इमरजेंसी का क्लॉज आर्टिकल आज तक इस्तेमाल नहीं हुआ। तो तीन तरीके से देश में संविधान में इमरजेंसी की बात की गई है। This is emergency. चलिए, thanks a lot for watching this video. SSC JE की टेस्ट सीरीज PrepON के ऐप पर आप डाउनलोड कर लेंगे, चल रही है, सॉल्व करेंगे, आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है। काफ़ी लोगों ने ज्वाइन की हुई है। Thank you very much.